अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज का जो हमारा प्रैक्टिस सेट है वो वन पॉइंट फोर है। तो जैसा बच्चों आप लोगों ने हमारा पिछला वीडियो देखे हैं उसके अंदर मैंने एक भी क्वेश्चन स्किप नहीं किया है। तो दोस्तों अगर आपको पूरा geometry each and every question पढ़ने का है तो हमारे इस चैनल के साथ में आप जुड़े रहे। हम पूरा थ्योरम के साथ और एक्सरसाइज के साथ प्रूफ के साथ, जो थ्योरम का जो प्रूफ है हम पूरा प्रूफ आपको करके दिखाएंगे। तो दोस्तों अगर आप यहाँ हमारे चैनल को देखते हैं तो उसके अंदर कैसा वो टीचर्स अलग पढ़ाते हैं और मैं अलग पढ़ाता हूँ। अगर आपको हमारा चैनल समझ में आ रहा है तो एक ही चैनल के ऊपर आप बंधे रहें ताकि आपको कोई भी डाउट ना रहे। तो दोस्तों अगर इसके बाद अगर आपको कोई दूसरा चैप्टर स्टार्ट करना है तो आप हमें कमेंट पर ज़रूर बता सकते हैं, उसके हिसाब से हम आपके लिए चैप्टर स्टार्ट करेंगे। तो आइए दोस्तों, मेरा नाम है मोहम्मद ज़करिया और आप देख रहे हैं Sanjari academy पर ऑनलाइन लेक्चर। तो आइए दोस्तों हम शुरू करते हैं हमारा प्रैक्टिस सेट वन पॉइंट फोर। यहाँ देखेंगे दोस्तों, मैंने सवाल के अंदर ये सवाल तो उतार चुका है मैंने, लेकिन यहाँ पर देखो एक मसला लिखा है मैंने, मुतशाबा मुसल्लसों के रकबों का मसला। ये एक एक ये एक मसला है, ये ये मसले को बोला जाता है मुतशाबा मुसल्लसों के रकबों का मसला। इसकी तारीफ़ क्या होती है, इससे पहले मैंने आपको बता चुका है। मुतशाबा मुसल्लस किसे कहते हैं, मतलब दिखने में एक जैसे हों, वो छोटे बड़े हों, उससे फ़र्क नहीं पड़ता है। लेकिन यहाँ पर देखो, अगर दो मुसल्लस मुतशाबा हों, दो मुसल्लस मुतशाबा, पहले यहाँ पर मैं लिख देता हूँ, मुसल्लस क्या दे रहा है यहाँ पर, ए बी सी दे रहा है। मुसल्लस ए बी सी मुतशाबा होता है मुसल्लस किसके, पी क्यू आर के। तब क्या बोलता है, तो तो इनके रकबों की निस्बत, रकबों की निस्बत, रकबा निकालने आता है, इससे पहले मैंने काफ़ी डीप में बता चुका है। किसका रकबा, ए बी सी का। तो रकबा निकालने का तरीका मैंने बताया था, एरिया ऑफ Triangel क्या आ जाएगा वहां पर, ए बी सी बटे एरिया ऑफ Triangel क्या आ जाएगा, पी क्यू आर। इनका रकबा निकालना है, क्या निकालना है, इनका रकबा। इनके नज़ीरी ज़िलों के मुरब्बों के निस्बत के क्या होती है, मसावी होती है। सिंपल है। देखो इधर पे, इससे पहले हम क्या लिखते थे, ए बी। अगर ये मुतशाबा है तो हम क्या लिखते थे, ए बी ए बी बटे क्या लिखते थे, पी क्यू ना। बस खाली इसके ऊपर हमको क्या लगाने का, मुरब्बा लगाना है। क्या लगाने का है, मुरब्बा। अब ये भी क्या होता है, बराबर होता है। अब अभी ए बी लिया था, अब हम क्या लेंगे यहाँ पर, बी सी। यहाँ पर हम लेंगे बी सी बटे क्या आ जाएगा यहाँ पर, क्यू आर। फिर इसके ऊपर भी क्या आ जाएगा, मुरब्बा, ये भी बराबर। फिर उसके बाद क्या लेंगे हम, ए सी। यहाँ पर क्या आ जाएगा, ए सी बटे क्या आ जाएगा, पी आर। इसके ऊपर भी क्या आ जाएगा, मुरब्बा। इस मसले को, इस प्रोसेस को हम बोलते हैं मुतशाबा मुसल्लसों के रकबों का मसला। तो ये था हमारा खाली एक छोटा सा मसला था जो मैंने आपको बता दिया है। ये मसला कब लगेगा, जब आपको सवाल में क्या बोलेगा, दो मुतशाबा मुसल्लस बोलेगा। क्या बोलेगा, दो मुतशाबा मुसल्लस बोलेगा, तब ये ये वाला मसला हम लगाएंगे। तो आइए दोस्तों अब हम शुरू करते हैं प्रैक्टिस सेट का क्वेश्चन नंबर एक।
तो दोस्तों क्या दिया है यहाँ पे सवाल के अंदर, दो मुतशाबा मुसल्लसों के नज़ीरी ज़िलों की निस्बत। हमको यहाँ पर दो मुसल्लस दिया है जिनका नज़ीरी ज़िला दे के रखा है, ठीक है। तो सबसे पहला यहाँ पर हम क्या करेंगे, हल करेंगे। यहाँ पर मुसल्लस बना करके दिया है कि हमको नहीं दिया है। जहाँ मुसल्लस बना करके नहीं देगा वहाँ पर हम क्या करते हैं, फ़र्ज़ करते हैं। तो यहाँ पर हम फ़र्ज़ करते हैं, फ़र्ज़ किया कि फ़र्ज़ किया कि मुसल्लस ए बी सी मुतशाबा होता है मुसल्लस किसके, पी क्यू आर के। यहाँ पर दो बोला है ना, इसलिए हमने दो मुसल्लस लिया है। और देखो नज़ीरी ज़िलों के निस्बत, ये नज़ीरी ज़िला दे रहा है, रकबा नहीं दे रहा है। नज़ीरी ज़िले की निस्बत कितना दे रहा है, तीन की निस्बत कितना दे रहा है, पाँच है। तो इनके रकबों की क्या मालूम करने का, हमको निस्बत मालूम करने का है। इजी है, इसको हम करने का तरीका देखेंगे। तो देखो यहाँ पर मुसल्लस ए बी सी, मुसल्लस ए बी सी छोटा मुसल्लस, छोटा मुसल्लस है, छोटा मुसल्लस है, और मुसल्लस पी क्यू आर बड़ा मुसल्लस है। यहां तक समझ में आया? ये जो तीन है छोटा मुसल्लस है और ये जो निस्बत है पांच, वो क्या रहेगा, बड़ा मुसल्लस रहेगा। अब इसका हमको क्या निकालने का, रकबा निकालने का है। तो रकबे का ज़ाब्ता हमको पता है, रकबा कैसे निकालते हैं, एरिया ऑफ Triangel, ये पैटर्न हो गया, area of triangle A B C बटे area of triangle P Q R, ये बराबर होता है, ये क्या होता है, बराबर होता है। क्या बोला है, इन इनके नज़ीरी ज़िलों की निस्बत दिया है, नज़ीरी ज़िला दिया है। यहाँ पर से ज़िला नाम दिया है, क्या मतलब यही ज़िला होना चाहिए, हम अपनी मर्जी से कोई भी ज़िला ले सकते हैं। अगर हम यहाँ पर ए बी लेते हैं तो नीचे हमको क्या लेना पड़ेगा, पी क्यू। अगर हम बी सी लेते हैं तो हमको लेना पड़ेगा नीचे क्यू आर। अगर हम ए सी लेते हैं तो हम नीचे लेना पड़ेगा पी आर। तो यहाँ पर हम क्या लेते हैं, ए बी का मुरब्बा बटे क्या जाएगा, पी क्यू का मुरब्बा, इसके ऊपर क्या जाएगा, मुरब्बा। ये मसले को अभी हमने बताया है। तो इस मुसल्लस को हम बोलते हैं मुतशाबा मुसल्लसों के रकबों का मसला, मुतशाबा मुसल्लसों के मुसल्लसों के रकबों का मसला। इससे पहले अभी हमने ये बता दिया है। अब क्या करना है, सबकी वैल्यू पुट अप करना है। ए बी क्या होगा, ए बी छोटा मुसल्लस है और पी क्यू क्या है, बड़ा मुसल्लस का नज़ीरी ज़िला है। तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, area of triangle A B C बटे area of triangle P Q R बराबर होता है। ए बी मतलब छोटा ना, तो छोटे के लिए क्या आएगा, तीन आएगा। तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, तीन बटे पी क्यू। पी क्यू कितना आ जाएगा, पी क्यू का नज़ीरी ज़िला कितना है, पाँच है, और ऊपर क्या है, इसके ऊपर मुरब्बा है। अब सबका मुरब्बा निकालो, area of triangle A B C बटे area of triangle P Q R, ये बराबर होता है तीन का मुरब्बा क्या हो जाएगा, नौ, और पाँच का मुरब्बा क्या हो जाएगा, पच्चीस। अब हमको लेकिन क्या निकालने का था, रकबों की निस्बत निकालना है। देखो यहाँ पे रकबों की निस्बत निकालना है, बराबर। अब यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, Area of triangle A B C की निस्बत, इसकी निस्बत इसके साथ आएगी, तो area of triangle P Q R बराबर होता है कितना, अब इसकी निस्बत इसके साथ निकाल देंगे तो क्या आ जाएगा, नौ की निस्बत क्या आ जाएगा पच्चीस। ए बी सी का निस्बत नौ, निस्बत की जगह पे निस्बत पच्चीस की जगह पे पच्चीस। तो अपन मैं क्या लिखूंगा, इनके रकबों की निस्बत क्या है, इनकी रकबों की रकबों की निस्बत कितना है, नौ की निस्बत कितना है, पच्चीस है। ये हमारा आंसर था। अगर आप इसको लिखना चाहते हैं तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। फिर हम बढ़ते हैं सवाल नंबर दो की तरफ। अब आइए दोस्तों हम शुरू करते हैं सवाल नंबर दो। सवाल नंबर दो तो बहुत ही आसान है, देखने में आपको समझ में आ गया होगा क्या करने का है। सवाल नंबर दो देखो क्या बोला है, मुसल्लस ए बी सी मुतमासिल होता है, मुतशाबा होता है मुसल्लस पी क्यू आर के हो तो देखो यहाँ पे निस्बत दे करके रखा है, ए बी की निस्बत क्या दिया है पी क्यू, ए बी की निस्बत दो है और पी क्यू की निस्बत तीन है, हो तो दर्ज ज़ैल की खाना पूरी कीजिए। अब देखिए यहाँ पर यहाँ पर ए बी का मुरब्बा दिया है, ए बी दिखाई दे रहा है ए बी, अगर ऊपर ए बी है तो हमको नीचे क्या लेना पड़ेगा पी क्यू, और उसके ऊपर क्या आएगा मुरब्बा आएगा। अगर ऊपर ए बी लोगे तो नीचे क्या लोगे पी क्यू, समझ में आ रहा है। उसके बाद यहाँ पर इसकी वैल्यू दे के रखा है, ए बी की निस्बत कितना दिया दो दिया है और पी क्यू की निस्बत तीन दिया है। दो का मुरब्बा कितना हो जाएगा चार, और तीन का मुरब्बा कितना हो जाएगा नौ। देखिए कितना आसान था, बस इसको इस तरीके से करने का था। दोस्तों यहाँ पर मुसल्लस ए बी सी मुतशाबा होता है मुसल्लस पी क्यू आर के, यहाँ पर रकबा दिया है, रकबा ए बी सी का रकबा कितना दिया है अस्सी दिया है, और area of triangle P Q R का रकबा कितना दिया है एक सौ पच्चीस दिया है। तो दर्ज ज़ैल के चौकोनों की क्या करना है, खाना पूरी करना है। देखो यहाँ पर एरिया ऑफ Triangel मैंने यहाँ पर ऐसा फिलअप कर दिया है, देखो इधर पे इसका फिलअप क्या करेंगे, यहाँ पर तुमको क्या दिया है ए बी सी दिया है ना, यहाँ पर ए बी सी दिया, फिर बटे यहाँ पर नहीं दिया है तो यहाँ पर क्या लिखेंगे आप लोग पी क्यू आर, फिर एरिया ऑफ Triangel क्या आएगा वहां पर पी क्यू आर, ये बराबर होता है ए बी सी का रकबा कितना दिया है आपको अस्सी और पी क्यू आर का रकबा कितना दिया है एक सौ पच्चीस दिया है। तब हमको ये क्या करना है, इसकी वैल्यू फाइंड करना है, तो इसका रकबा फाइंड करना है। देखो एकदम आसान तरीका है, यहाँ पर ए बी दिया और यहाँ पर क्या दिया पी क्यू ना, तो यहाँ पर देखो ए बी बटे क्या लूंगा मैं पी क्यू, ए बी बटे क्या जाएगा पी क्यू और इसके ऊपर क्या जाएगा मुरब्बा। ये हमारा थ्योरम है, मतलब जो मसला बताया था वो मसला आपको यहाँ पे अप्लाई नहीं करना, अगर आपको आता है तो ऐसा शॉर्ट में मतलब बाजू में कर लो सॉल्व करने हल कर, समझने के लिए। ये बराबर होता है ए बी को ये पूरा इसी लिख दो, अस्सी बटे क्या हो जाएगा यहाँ पर एक सौ पच्चीस हो जाएगा। अब हमको पता है मुरब्बा हटेगा तो किस में जाता है जजर में जाता है, तो पर हम क्या लिखेंगे ए बी बटे क्या जाएगा पी क्यू बराबर होता है जजर में, यहाँ पर क्या जाएगा अस्सी बटे क्या जाएगा एक सौ पच्चीस। अब अस्सी का तो जजर होता नहीं है, तो अस्सी को क्या करने का टुकड़े करने का, तो अस्सी को टुकड़े कैसा करेंगे देखो ए बी बटे क्या जाएगा पी क्यू बराबर होता है, यहाँ पर क्या हो जाएगा सोलह पंजे क्या लिख सकता हूँ मैं सोलह ज़रा पाँच लिख सकता हूँ, सोलह पंजे क्या होता है अस्सी होता है बटे पच्चीस पंजे पच्चीस पंजे क्या होता है, एक सौ पच्चीस होता है। तब ये पाँच और ये पाँच क्या हो जाएंगे आपस में, कैंसिल हो जाएंगे। तब देखो मैं इसको ऐसा लिख सकता ना, ए बी बटे क्या हो जाएगा पी क्यू बराबर होता है जजर सोलह, पूरा जजर के अंदर सोलह बटे क्या हो जाएगा पच्चीस। जजर सोलह की वैल्यू क्या होती है, जजर के अंदर जब बारह आएगा तो क्या हो जाएगा चार हो जाएगा। ए बी बटे क्या हो जाएगा पी क्यू बराबर होता है, ये कितना हो जाएगा चार बटे कितना हो जाएगा ये पाँच हो जाएगा। और यही हमको क्या करना प्रूफ करने का था। तो ये जो ये जो हमने ये वैल्यू यहाँ पर निकाली उसको कहाँ लिखना पड़ेगा हमको, बॉक्स में लिखना पड़ेगा। ए बी यहाँ पर क्या है चार बटे कितना आया है पाँच आया है, तो चार बटे क्या आ जाएगा पाँच। तो इस तरीके से दोस्तों हमको हल करने का था। ये जो मैंने किया ना ये ये आपको साइड में करके उसका आंसर निकालना है। अगर आपको डायरेक्टली आंसर आता तो आप डायरेक्टली आंसर भी लिख सकते हैं। तो दोस्तों ये था आपका सवाल नंबर तीन। अगर आप इसको लिखना चाहते हैं तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो मेरा समझ में आया है तो इसको लाइक करें, शेयर करें और एक छोटी सी कमेंट पास करें और ये देखते रहें Sanjari academy पर ऑनलाइन लेक्चर। अस्सलाम वालेकुम।